हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बीपीएससी बिहार टीचर की जो परीक्षा होने वाली है उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को हम लोग देख रहे हैं। इससे पहले मैंने 1996 के पेपर को सॉल्व कराया है आप लोगों के लिए दो पार्ट में, जिसमें 50-50 क्वेश्चन पहले पार्ट में और दूसरे पार्ट में जो है 50-50 क्वेश्चन मैंने करा दिए हैं। इसे आप देख सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट के। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, 1911 में क्या हुआ था? चार घटनाएं आपके सामने ऑप्शन में दिख रही होगी आपको, आपको बताना 1911 में क्या हुआ था। तो देखिए इसे समझ लीजिए आप। सबसे पहले जॉर्ज पंचम जो थे, जॉर्ज पंचम नाम याद रखिएगा, जॉर्ज पंचम और इनकी जो महारानी थी मैरी, ये कहाँ आई थी? ये आई थी इंडिया। और इंडिया आने के सम्मान में, महारानी के सम्मान में जो है दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था। किसका आयोजन किया गया था? दिल्ली दरबार का। ये भी क्वेश्चन जो है बहुत बार पूछा जा चुका है, तो इसलिए इन चीज़ों को भी याद रखिएगा। और इसी दिल्ली दरबार में एक अप्रैल को याद रखिएगा, एक अप्रैल को, एक अप्रैल 1911 को जो है दिल्ली को भारत की नई राजधानी घोषित कर दी गई थी। और कहाँ से घोषित की गई थी ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रखिएगा कोलकाता से। उस समय कलकत्ता हुआ करता था, अब ये कोलकाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यानी कि आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 2। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ था? बिल्कुल आसान सा जवाब मैं आपको बता देता हूं, 1761 में। अब देखिए 1761 ईस्वी में तीसरा युद्ध हो गया पानीपत का। कौन जीता था? तो यहाँ पे अब अहमद शाह अब्दाली जो है वो ये युद्ध जीत चुका था, लेकिन हारा इसमें कौन था? तो इसमें मराठों की हार हुई थी। किसकी हार हुई थी? मराठों की हार हुई थी, याद रखिएगा इस बात को। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारत के, भारत जो है किस दिन गणराज्य घोषित हो गया? तो देखिए भारत जो है 15 अगस्त को गणराज्य घोषित नहीं हुआ था, इस दिन इसे स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी। गणराज्य होने का मतलब है आपके पास एक संविधान है, नीति नियम कानून है आपके देश में। तो गणराज्य जो है भारत 26 जनवरी 1950 को घोषित हो गया था। 4 इसका राइट आंसर है। लेकिन एक और बात आपको याद रखना है, हम लोगों ने हम लोगों ने जो है 26 नवंबर, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही संविधान को अंगीकार कर लिया था, लेकिन इसकी फाइनल घोषणा 26 जनवरी 1950 को हुई थी। इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन बहुत बार इस तरह के पूछे जाते हैं। चौथे क्वेश्चन की ओर बढ़े उससे पहले आप लोगों से मैं तीन प्रश्न पूछना चाहूँगा, नीचे कमेंट करके इसका सारे लोग जवाब दीजिएगा। आपको बताना है चीन की राजधानी का नाम। देखिए करंट अफेयर्स भी मैं आप लोगों को कराऊंगा, अगर आपको करंट अफेयर्स चाहिए तो नीचे कमेंट करके करंट अफेयर्स जरूर लिखिएगा। पहला सवाल है चीन की राजधानी का नाम आपको बताना है। दूसरा सवाल नेपाल की राजधानी का नाम आपको बताना है। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा, भारत का, सॉरी भारत का नहीं, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? बिहार का शोक जो है किस नदी को कहा जाता है? नीचे कमेंट करके तीनों सवालों का जवाब आप लोग जरूर दीजिएगा, ठीक है। नहीं पता तो गूगल से ढूंढ के जरूर दीजिएगा। फिलहाल क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। संविधान के मौलिक अधिकारों में कौन से अधिकार को शामिल नहीं किया गया है? तो देखिए यहाँ पे समानता का अधिकार को भी शामिल किया गया है, स्वतंत्रता के अधिकार को भी शामिल किया गया है, शोषण के विरुद्ध अधिकार को भी शामिल किया गया है, लेकिन काम पाने का अधिकार जो है आपको मौलिक अधिकार के श्रेणी में नहीं रखा जाता है। तो भैया कौन-कौन से अनुच्छेद में किसे किसे रखा गया है? तो देखिए समानता का अधिकार आपको मिलेगा चौदह से अट्ठारहवें अनुच्छेद में, ठीक है, याद रख लीजिएगा। और अगर मैं आज के बोलचाल की भाषा में बोलूँ तो घोंट के पी जाइए आप, ठीक है। अनुच्छेद स्वतंत्रता का अधिकार जो है उन्नीस, ये जो ग्यारह से लेकर कहाँ तक है, बाईस अनुच्छेद तक आपको मिलेगा। और शोषण का अधिकार, शोषण के विरुद्ध आवाज़ उठाने की जो अधिकार है आपको तेईस से चौबीस अनुच्छेद में मिल जाएगा। इसे याद रख लीजिएगा, this is very very important question. चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। राज्यसभा सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? बहुत ही आसान सा सवाल है, लेकिन आंसर तो पहले आप लोगों को सभी को पता है छः साल। लेकिन राज्यसभा में टोटल बारह सदस्यों को, बारह मेंबर्स को जो है यहाँ पे मनोनीत किया जाता है, ठीक है। बारह सदस्यों को कौन मनोनीत करता है? राष्ट्रपति। लेकिन याद रखिएगा राष्ट्रपति इसे मनोनीत तो कर देता है, लेकिन जो पार्टी सरकार में होती है उनके द्वारा जो सदस्यों का नाम रखा जाता है उन्हें ही चयनित किया जाता है। अब किन सदस्यों को चयनित किया जाएगा? जैसे खेल जगत से कोई मशहूर खिलाड़ी है, साहित्य जगत से कोई मशहूर खिलाड़ी है, कला के क्षेत्र से कोई मशहूर खिलाड़ी है, समाज सेवी है, उसे जो है यहाँ पे मनोनीत किया जाता है। और कुछ और चीज़ें राज्यसभा के बारे में देख लेते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जो कि एग्जाम में आ सकता है। तो देखिए यहाँ पे राज्यसभा की मैक्सिमम जो मेंबर हो सकते हैं, मैक्सिमम मेंबर वो कितने होंगे? दो सौ पचास। और अभी कितने हैं? तो अभी दो सौ पैंतालीस हैं। अभी कितने हैं? दो सौ पैंतालीस। ये करंटली की बात मैं कर रहा हूं, मैं फुल नहीं लिखूंगा, शॉर्ट में ही लिख देता हूं। करंटली दो सौ पैंतालीस है, मैक्सिमम दो सौ पचास तक हो सकते हैं। और हर दो सालों में, ये भी याद रखिएगा, क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है, हर दो साल में याद रखिएगा टू ईयर्स में जो है टू थर्ड, टू थर्ड जो है सदस्यों को यहाँ पे जो है, सॉरी वन थर्ड को, I am sorry sorry one third को सदस्यों का जो है निर्वाचन हो जाता है और पुराने वन थर्ड सदस्य जो है वो विदा ले लेते हैं यहाँ से, ताकि, और इसी कारण से जो है राज्यसभा कभी भी भंग नहीं होती है। चलिए, बहुत मैंने आप लोगों को बातें बता दी, आई होप कि आपको पसंद आ रहा होगा। वाटरलू के युद्ध के बाद जो है नेपोलियन को निर्वासन में कहाँ भेजा गया था? एक्चुअली देखिए, नेपोलियन को मारा नहीं गया था। Napoleon Bonaparte is extremely great warrior, आप इनसे बहुत कुछ सीख सकते हैं। बहुत ही एक्सट्रीम लेवल पे इन्होंने काम करा है और इनके कहानियों को जरूर आपको खोज कर पढ़ना चाहिए, ठीक है। फिलहाल मैं पहले बता दूं वाटरलू की लड़ाई कब हुई थी। वाटरलू की लड़ाई फ्रांस और इंग्लैंड के बीच हुई थी। वाटरलू की लड़ाई अट्ठारह सौ पंद्रह में हुई थी और इनको जो है एक द्वीप पे रखा गया था नेपोलियन बोनापार्ट को। उस द्वीप का नाम है सेंट हेलेना। लेकिन ये जीवट इंसान इस द्वीप से भी दो तीन बार भागने की कोशिश करता है और एक बार लगभग लगभग भाग जाता है, लेकिन फाइनली 1821 में इनकी मृत्यु हो जाती है। कब मृत्यु हो जाती है? 1821 ईस्वी में। ठीक है, चलिए अब ज़्यादा नहीं इसके बारे में बात करेंगे, आगे बढ़ते हैं। कौन सा मुगल शासक सर्वाधिक धर्मनिरपेक्ष दृष्टिकोण रखता था? धर्मनिरपेक्ष यानी कि सेकुलर विचारधारा का था, हर धर्म को जो है समान नज़र से देखने की कोशिश एटलीस्ट करता था। करता था कि नहीं, ये तो समय के गर्भ में छिप गया है, जिसे निकाल पाना आज के टाइम में मुश्किल है। उस समय सोशल मीडिया नहीं थी, अदरवाइज जो है चीज़ें और ट्रांसपेरेंट हो सकती थी। खैर, कौन सा वो मुगल शासक था? तो इसका राइट आंसर है अकबर। अकबर ने दीन ए इलाही धर्म का भी जो है नींव रखी थी, दीन ए इलाही धर्म, जहाँ पे सारे लोगों के लिए सद्भावना वाली बातें यहाँ पे की जाती थी। और बहुत सारे गानों में आपने इलाही के बारे में सुना होगा, बहुत सारे गाने, अगर कोई याद आ रहा हो तो नीचे कमेंट करके बता देना। खैर, जोक्स पार्ट, आगे बढ़ते हैं। दिल्ली में लाल किले का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? तो देखिए, अकबर ने नहीं कराया था, औरंगजेब ने भी नहीं कराया था, बहादुर शाह जफर ने भी नहीं कराया था, लेकिन कराया था किसने भैया? शाहजहां ने। और शाहजहां ने जो है लाल किले का निर्माण कराया। ताजमहल का भी निर्माण जो है किसके द्वारा कराया गया है? आपको पता ही है। ताजमहल कहाँ पे है? आगरा में स्थित है, जो शाहजहां के द्वारा निर्माण में लाया गया था। किसके याद में? अपनी पत्नी या फिर अपनी बेगम मुमताज महल के कार जो है उनको उन्होंने शपथ एक्चुअली जो है प्रोमिसेस कर दी थी कि मैं आपके लिए जो है एक मकबरा बनाऊंगा। महारानी विक्टोरिया उस समय ब्रिटेन की शासक थी जब, देखिए ये कब हुआ था आप लोगों को पता है, अट्ठारह में जब सैनिक विद्रोह इंडिया में हो गया था और भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का जो प्रथम संग्राम इसे कहा जाता है, तो बहुत सारे लोग मारे गए, सेना भी विफल हो गई थी, बहुत लोग भी जो है ब्रिटिश सरकार के खिलाफ जो है हो गए थे। तो ऐसे में जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसकी बागडोर जो है विक्टोरिया के हाथों में आ गई थी। तो ये कब आया था ये आपको बताना है। तो फिलहाल इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत को प्रत्यक्ष रूप से क्राउन के शासन के अधीन लाया गया था। किसके? देखिए यहाँ पे राजा रानी के अधीन ईस्ट इंडिया कंपनी को यहाँ पे जो है बागडोर छोड़नी पड़ गई थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मुस्लिम लीग ने भारत के विभाजन की मांग सबसे पहले कब की थी? ये क्वेश्चन है, बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है। ये किया गया था, देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं 1940 ईस्वी में। कब किया गया था? 1940 में। अब देखिए किस अधिवेशन में, ये भी सवाल पूछा जाता है और इस बार तो पांच पांच ऑप्शन है ना, तो याद रखिएगा ये किया गया था लाहौर अधिवेशन में। कब किया गया था? लाहौर अधिवेशन में। बाय द वे आपने 10 क्वेश्चन देख लिया और अगर मेरे पढ़ाने के तरीके से आपको संतुष्टि मिल रही है तो एक लाइक का बटन जरूर दबा दें और अपने किसी 2-3 दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर कर दें जो बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं। बाय द वे अगर आपको ईवीएस की क्लासेस चाहिए तो ईवीएस पे जो है ईवीएस आप कमेंट में लिखोगे और टॉप 100 उसी में लिख देना, तो टॉप 100 क्वेश्चन ईवीएस की एक वीडियो कल डल जाएगी, ऐसा मैं प्रॉमिस करता हूं। संडे है, आई विल वर्क हार्ड. चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के राष्ट्रीय फूल, देखिए के यहाँ पे लिखा गया but sorry for that, Bharat का राष्ट्रीय फूल क्या है? अब बोलोगे भैया इतने आसान क्वेश्चन तो नहीं आते एग्जाम में, बिल्कुल सही है। भारत का राष्ट्रीय फूल कमल है, लेकिन कैच यहाँ पे है दोस्तों, अब आपसे ये पूछ लिया जाए कि भारत का राष्ट्रीय फूल इसे कब घोषित किया गया, तो आप जो है थोड़े से परेशानी में पड़ोगे। खैर कोई नहीं, हम हैं। 24 जनवरी, 24 जनवरी 1950 को, कब? 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय फूल का जो है इसकी घोषणा की गई थी भारत सरकार के द्वारा। चलिए आगे बढ़ते हैं। कथकली किस प्रदेश की नृत्य नाटिका है, यानी कि कथकली जो है किस राज्य में जो है ये नृत्य बहुत प्रसिद्ध है, यहाँ के लोगों के द्वारा ये डांस किया जाता है। तो ये केरल का डांस फॉर्म है। कहाँ का है? केरल का डांस फॉर्म है, याद रखिएगा। कहाँ का? केरल फॉर्म, केरल का ये डांस फॉर्म है। अब आप लोगों से, आप लोगों के लिए होमवर्क है, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, तमिलनाडु की लोक नृत्य क्या है, नीचे कमेंट करके राज्य का नाम लिख दीजिए, बगल में नृत्य का भी नाम आप लिख दोगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। देश का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन है? बहुत ही आसान सा सवाल है, मुंबई है। ठीक है भैया, लेकिन कांडला कहाँ का बंदरगाह है? मद्रास कहाँ का है? तमिलनाडु का। कहाँ है? तमिलनाडु का। विशाखापट्टनम के बारे में याद रखिएगा, देश का सबसे गहरा बंदरगाह कहाँ है? विशाखापट्टनम में। ठीक है, और कांडला जो है वो गुजरात में है। कहाँ पे है भैया? गुजरात में। ठीक है, भैया भी और बहना भी, जेंडर जो है बायसनेस नहीं रखनी है, सभी भाई बहन सभी बराबर बराबर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। भैया कहने का मतलब होता है आप सभी लोग। ठीक है, कावेरी जल विवाद जो राज्यों के, दो राज्यों के बीच में है, उनका नाम बताना है आपको। तो देखिए ये बहुत ही क्लासिकल केस है, बहुत लोगों के बीच में जो है ये विवाद का कारण भी है। एक्चुअली दो राज्य हैं यहाँ पे, लेकिन कुछ और भी पार्टी यहाँ पे शामिल है, उसके बारे में भी मैं बता दूं, बार-बार ये सवाल एग्जाम में आता है। कर्नाटका और तमिलनाडु जो है इसके बीच में डिस्प्यूट है कावेरी जल विवाद को लेकर। ठीक है, लेकिन इसमें पांडिचेरी या फिर पुदुचेरी, इंग्लिश में पुदुचेरी बोला जाता है, पुदुचेरी और केरला भी इसमें पार्टी है। लेकिन याद रखिएगा पुदुचेरी जो है यूनियन टेरिटरी है। क्या है? यूनियन टेरिटरी, यानी कि केंद्र शासित राज्य। आगे देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम प्रधान कौन थे? प्रधान से डरना नहीं है, अध्यक्ष कौन थे ये बताना है आपको। बहुत ही आसान सा सवाल है। डब्ल्यू सी बनर्जी, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा? 4 नंबर। क्या हो जाएगा? 4 नंबर। बट कब इसकी स्थापना की गई है ये पूछ लिया जाएगा तो क्या आप मुंह बना लोगे? बिल्कुल नहीं। 1885। कब स्थापना की गई है? 1885। किसके द्वारा? ए ओ ह्यूम के द्वारा। स्थापना कब की गई? 1885, ए ओ ह्यूम के द्वारा। पहले अध्यक्ष या प्रधान डब्ल्यू सी बनर्जी थे। क्लियर हो गई बातें। इसका फिलहाल राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर 4। आगे बढ़ेंगे इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 16, राष्ट्र, राष्ट्रपति जो है सर्वोच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश को पद से कब हटा देता है? तो देखिए जब दोनों सदनों में, याद रखिएगा, जब दोनों सदनों में उसके खिलाफ प्रस्ताव पारित हो जाता है। देखिए थोड़ा सा एक्चुअली इसमें थोड़ा सा मैस हो गया है। जब संसद के दोनों सदन यानी कि लोकसभा और राज्यसभा में उसके खिलाफ टू थर्ड से जो है मेजोरिटी से उसे हटाने की प्रशंसा एक्चुअली अनुशंसा की जाए तब। चलिए आगे बढ़ते हैं।
सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का अवकाश ग्रहण यानी कि रिटायर होने का समय क्या है? तो देखिए सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट की बात की जा रही है 65, लेकिन अगर यहाँ भैया उच्च न्यायालय हाई कोर्ट की बात की जाए, किसकी? हाई कोर्ट की बात की जाए तो आपको याद रखना है हाई कोर्ट के जजों की जो रिटायर की एज है वो 62 ईयर्स है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। किसी राज्य विधानसभा में कुल कितने सदस्य हो सकते हैं? ठीक है, बहुत अच्छा सवाल है। देखो तो याद रखना, कोई भी राज्य हो जाए, कितना भी बड़ा क्यों ना हो जाए, चाहे वो राजस्थान हो चाहे वो यूपी हो, लेकिन 500 से अधिक सदस्यों को, 500 से ज़्यादा एमएलए नहीं बन सकते हैं, 500 से ज़्यादा एमएलए नहीं बन सकते हैं विधायक। और मिनिमम कितने हो सकते हैं ये भी सवाल पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। तो मिनिमम याद रखना है 60, कितने? 60 एमएलए। क्लियर होगी बातें? आंसर आपका होगा 3 नंबर। चलिए इसी के साथ बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। भारत में नगर नागरिकता जो है यानी सिटीजनशिप कैसे मिलता है? तो देखिए भारत में नागरिकता आपको कैसे मिलेगी? जन्म के आधार पर मिलता है, रक्त का संबंध के भी आधार पर मिलता है, और दोनों का वर्णन आपको ऑप्शन 3 में मिलेगा। तो ये दोनों ऑप्शन इनकरेक्ट हो जाएंगे ऑटोमेटिकली, और सबसे करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option number third. चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। केंद्रीय मंत्रीगण किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? यानी कि जो केंद्र में मंत्री हैं, जैसे कि अभी नितिन गडकरी साहब हैं जो कि जो है रोड एंड ट्रांसपोर्टेशन मिनिस्टर हैं, इसी तरह से हमारे जयशंकर साहब हैं, एस जयशंकर साहब जो कि विदेश मंत्री हैं, जिसे कि एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर भी कहा जाता है, ई ए एम। अब ये किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? प्रधानमंत्री, लोकसभा, राज्यसभा या राष्ट्रपति? तो देखिए बहुत ही प्यारा सा सवाल है और बहुत बार ये एग्जाम में आ चुका है। इसका राइट आंसर है लोकसभा। वो लोकसभा के सदस्य होते हैं तो लोकसभा के प्रति वो उत्तरदायी होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। भारत के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्ति के समय, देखिए जब इनको नियुक्त किया गया था तो राज्यसभा के सदस्य थे। तो याद रखिए मनमोहन सिंह ने कोई इलेक्शन नहीं लड़ा है, बार बार वो राज्यसभा से मनोनीत होकर आते थे। एक नाम तो आपको पता हो गया, तीन लोगों के नाम मैं बताऊंगा, एक तो इसमें आंसर भी है। पहला नाम मनमोहन सिंह की बात हो गई, दूसरा नाम कौन सा है भैया? दूसरा नाम है इंदिरा गांधी का, जो कि आपके ऑप्शन में है। तीसरा नाम है एच डी देवगौड़ा, ठीक है, एच डी देवेगौड़ा। तो राइट आंसर इसमें कौन सा हो जाएगा? इंदिरा गांधी जब प्रधानमंत्री के तौर पर चुनी गई थी उस समय वो राज्यसभा की सदस्य थी। कहाँ की सदस्य थी? राज्यसभा की। I hope कि ये बातें क्लियर हो गई हो। तो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 22, बोरोबुदुर का प्रसिद्ध बौद्ध मंदिर कहाँ है? देखिए ये 1996 में पूछा जा चुका है, रिपीट क्वेश्चन है, रिपीट। जी हाँ, मैंने इसकी वीडियो भी बना दी है और वो आप प्लेलिस्ट से भी जाकर चेकआउट कर सकते हो बीपीएससी क्लासेस, या फिर आप जो है चैनल के वीडियो वाले सेक्शन में जाकर देख सकते हो। राइट आंसर क्या हो जाएगा? जावा। बोरोबुदुर का जो बौद्ध मंदिर है वो जावा में आपको मिलेगा। मराठा शासन में देखो ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है, ये भी क्वेश्चन क्या है भैया? रिपीटेड है भैया, बहना दोनों, ठीक है, कोई बायसनेस नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पेशवा। क्या हो जाएगा? पेशवा। चलिए आगे बढ़ेंगे।
The wealth of nation, the wealth of nation की रचना किसके द्वारा की गई थी? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या है, एडम स्मिथ। इनको जो है इकोनॉमिक्स का फादर भी कहा जाता है, पिता भी कहा जाता है, अर्थशास्त्र का पिता के रूप में जाना जाएगा एडम स्मिथ को। भारत भारती के लेखक कौन है? बहुत ही आसान सा सवाल है। भारत भारती के लेखक हैं मैथिली शरण गुप्त, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर के साथ चलना था आपको, ठीक है। चलिए, glimpses of the world history किसके द्वारा लिखी गई है? हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। और जवाहरलाल नेहरू लगातार 16 साल तक इस देश के पीएम बने रहे थे, प्राइम मिनिस्टर बने रहे थे, और इनका रिकॉर्ड अभी तक नहीं टूटा है। और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A is the right answer. चलिए बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। हिंदी व्यू ऑफ लाइफ के लेखक कौन है? तो देखिए हमारे देश के प्रथम उपराष्ट्रपति एस राधाकृष्णन के द्वारा ये किताब लिखी गई, हिंदी व्यू ऑफ लाइफ। देखिए अगर जितने भी हमारे देश के राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और जो स्वतंत्रता सेनानी थे, जिन पुरखों की मौत की वजह से जिन्होंने अपने प्राण जो है हंसते हंसते दे दी हमारी आज़ादी के लिए, उनके ऊपर एक बुक चाहिए होगी। बुक उनके द्वारा जो लिखी गई है वो सारी बुक एक ही वीडियो में ले दूंगा, मैं लिख दूंगा, एक्चुअली बना दूंगा। तो बुक लिखकर आप नीचे कमेंट कर दीजिएगा तो इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बन जाएगी। निम्नलिखित में से किस अफ्रीकी देश ने सबसे पहले स्वतंत्रता पा ली? तो देखिए यह देश जो है इंग्लैंड से आज़ाद हुआ था, ब्रिटेन से भी आप कह सकते हो, और वो देश का नाम है घाना। वो देश का नाम क्या है? घाना। चलिए आगे बढ़ेंगे, देर नहीं करेंगे। Servant of the people's society की स्थापना किसने की थी? देखना घनचक्कर वाला ये सवाल है। इसका राइट आंसर है लाला लाजपत राय। अब आप मुंह बना लोगे कि भैया हम लोगों ने तो गोपाल कृष्ण गोखले पढ़ रखा है, तो आपने वो बिल्कुल सही पढ़ रखा है, लेकिन उसका नाम कुछ अलग है। उसका नाम है servant of Indian society, servant of Indian society. इस बात का खास ख्याल रखिएगा, ये servant of the people's society है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लाला लाजपत राय। चलिए, अलीगढ़ आंदोलन को किसने प्रारंभ किया था? अलीगढ़ आंदोलन की बात हो रही है तो याद रखिएगा अलीगढ़ आंदोलन की जो शुरुआत थी वो किस के द्वारा की गई थी? सर सैयद अहमद खां के द्वारा, यानी कि option third is the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की ओर बढ़ेंगे। अजमेर में किस सूफी संत की दरगाह है? दरगाह की बात की जा रही है तो मोइनुद्दीन चिश्ती, ये राजस्थान में पड़ता है। अजमेर जो है राजस्थान में, आपको भली भांति पता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कुंभ मेला कहाँ नहीं लगता है? तो देखिए कुंभ मेला कहाँ कहाँ लगता है वो जान लो आप। नासिक में लगता है, हरिद्वार में लगता है, इलाहाबाद में लगता है। एक और जगह है जिसका नाम यहाँ पे आउट कर दिया गया है, जो कि है क्या? उज्जैन। कहाँ है? उज्जैन। तो ये चार जगहों पे कुंभ मेला हर एक बारह साल में लगता है, हर ट्वेल्व ईयर के इंटरवल पे ये लगता है। लेकिन मथुरा में जो कि कृष्ण भगवान के कारण जो है बहुत फेमस है, यहाँ पे ये मेला नहीं लगता है। आपका फोर ही राइट आंसर है। राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौता 211 के सिद्धांत के प्रमुख प्रतिपादक कौन थे? तो सीधा सीधा सवाल है, सीधा सीधा जवाब है लॉक। याद रखिएगा लॉक। मर बर्मा यानी कि म्यांमार किस प्रकार की शासन प्रणाली, वहाँ पे क्या डेमोक्रेसी है यानी कि लोकतांत्रिक सरकार है, राजा यानी कि राजतंत्र, डिक्टेटरशिप या क्या है? तो देखिए अभी के समय में 2023 की अगर मैं बात करूं तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वहाँ पे मिलिट्री को हो चुका है। मिलिट्री को, मिलिट्री को का मतलब होता है वहाँ पे जो सरकार चुनी गई थी उसे हटा दिया गया है। कूप नहीं पढ़ना है, कू पढ़ा जाता है इसे, क्लास नाइन्थ में आपने पढ़ा होगा। तो अब भी फिलहाल सैनिक शासन है, लेकिन 2016 में यहाँ पे 16 में जो है लोकतांत्रिक सरकार की स्थापना हो गई थी, लेकिन 2023 में फिर से सैनिक शासन यहाँ पे लगा दिया गया है और पिछले 2-3 सालों से सैनिक शासन ही चल रहा है। पटना नगर निगम की आय का मुख्य स्रोत क्या है? तो देखो पटना नगर निगम आय की का जो मुख्य स्रोत क्या नहीं है, तो याद रखिए ये रांची भी हो सकता है, ये भोपाल भी हो सकता है, किसी भी नगर निगम की बात यहाँ पे हो सकती है। लेकिन इसका आंसर आप क्या दोगे? तो इसका राइट आंसर है बिक्री कर नगर निगम नहीं लेता है, नाली कर ले लेगा, भवन कर ले लेगा, सरकारी अनुदान ले लेगा, लेकिन बिक्री कर नहीं लेगा। भारतीय संविधान में स्वतंत्रता के अधिकार में कौन सी स्वतंत्रता शामिल नहीं है? अभिव्यक्ति यानी कि फ्रीडम ऑफ स्पीच है भैया, आने जाने की स्वतंत्रता बिल्कुल आप कहीं भी आ सकते हो, व्यवसाय भी आप ला सकते हो, कर सकते हो, लेकिन संपत्ति रखने का अधिकार आपके पास नहीं है। और इसे कब हटाया गया? संविधान के चौवालीसवें जो है, संविधान के चौवालीसवें संशोधन के द्वारा इसे हटा दिया गया है। कब हटाया गया? 1978। बहुत बार ये रिपीटेड क्वेश्चन रहा है, बार बार ये सवाल एग्जाम में आया हुआ है। आगे बढ़ेंगे। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? बहुत ही आसान सवाल, एशिया है। कौन है? एशिया है। पृथ्वी का एकमात्र स्वाभाविक यानी कि नेचुरल उपग्रह कौन है? तो चंदा मामा, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन टू, चंद्रमा is the right answer. लेकिन सूर्य क्या है? सूर्य जो है एक स्टार है। सूर्य क्या है? एक स्टार है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं? तारा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? तारा। और सूरज जो है नजदीक है, इसलिए आपको बड़ा बड़ा दिखाई पड़ता है और अन्य तारे आपको दिखाई नहीं पड़ते हैं। कॉफी का सबसे बड़ा उत्पादक देश ब्राजील, सीधा सीधा जवाब है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सवारी के लिए प्रयोग में लाए जाने वाली मोटर कारों का मूल उत्पादक कौन है? मूल उत्पादक यानी कि सबसे पहले कहाँ शुरू हुआ था? यूएसए अमेरिका, जिसे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका भी कहा जाता है। महाबलीपुरम के मंदिर, देखो रिपीटेड क्वेश्चन है, 1996 में भी इसे पूछा गया था। पल्लव कहाँ है? देख लो, ढूंढो ढूंढो, ये रहा। ऑप्शन टू आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। नीदरलैंड की मुद्रा को क्या कहते हैं? नीदरलैंड की मुद्रा, ये चारों ऑप्शन इनकरेक्ट है।
नीदरलैंड जो है यूरोपियन संघ का जो है शामिल देश है और यूरो इसकी मुद्रा का नाम है, ठीक है। विश्व जनसंख्या दिवस, बिल्कुल आसान तरीका है याद रखने का, एक और एक मिलेंगे तो ग्यारह बच्चे पैदा कर देंगे। ट्रिक है, बुरे तौर पे इसे मत लेना। ग्यारह जुलाई इसका राइट आंसर है, एक और एक ग्यारह। जनसंख्या बढ़ने की बात हो रही है, एक और एक ग्यारह। खगोलीय पिंड जो है इस ज्ञान को क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है, देखो ज्योतिष विज्ञान नहीं कहेंगे, खगोल विद्या नहीं कहेंगे, भौतिक ज्योतिषी नहीं कहेंगे, खगोल भौतिकी कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? एस्ट्रोनॉमिकल फिजिक्स बोला जाता है, ठीक है। गीत सेठी का संबंध किससे है? पिछले बार भी ये पूछ, एक्चुअली छियानवे का भी ये सवाल है, रिपीटेड क्वेश्चन है। तो देखिए इसे कहा जाता है बिलियर्ड्स जो है गीत सेठी का जो है खेल है। किस खेल का आरंभ इंग्लैंड में हुआ था? कितना आसान सा सवाल है, क्रिकेट, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। कोणार्क मंदिर, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। भगवान सूर्य का जो है मंदिर है जिसे कोणार्क मंदिर कहा जाता है। संयुक्त राष्ट्र का महासचिव कौन है? करंटली जो संयुक्त राष्ट्र के महासचिव हैं जिनका नाम है एंटोनियो गुतरोस, थोड़ा सा नाम लेने में अगर गलती हुई तो माफ़ी चाहता हूं इनको। और फिलहाल के बारे में इन चारों में से ये क्वेश्चन आएगा नहीं, ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन था। एंथनी गुतरोस इनका नाम है अभी के। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन है? तो ब्रिटेन के जो करंट प्रधानमंत्री हैं जिनका नाम है ऋषि सुनक। क्या है नाम है भैया? ऋषि सुनक। और ऋषि सुनक जो है इंडियन मूल के हैं, भारतीय मूल के ओरिजिन के ये हैं। हरगोविंद खुराना को नोबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जीव विज्ञान। क्या हो जाएगा? जीव विज्ञान। अब देखिए अगर आपको उन्नीस सौ तिरानवे के और भी पेपर को देखना है तो नीचे कमेंट करके उन्नीस सौ तिरानवे जरूर लिखिएगा, और जो बचे हुए पचास प्रश्न हैं इसका जवाब जो है आपको अगले वीडियो में मिल जाएगा। वीडियो जैसा भी लगा हो प्लीज़ फीडबैक नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, सहेलियों तक इस वीडियो को पहुंचाएं, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक कर दें और कमेंट करके उन्नीस सौ तिरानवे जरूर लिखें। चलिए वीडियो को आपने यहाँ तक देखा, इतना प्यार दिया, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। एग्जाम के लिए आप सभी को वेरी ऑल द बेस्ट है। एग्जाम में अच्छा करें और बहुत आगे तक बढ़ें, और बिहार में या फिर कहीं भी किसी भी राज्य में आप जॉब कर रहे हो या केंद्र में जॉब कर रहे हो, देश को आगे बढ़ाने का काम करें। Thank you so much.